हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel for you only में। फ्रेंड्स, आप लोगों ने flipkart fraud के बारे में सुना तो होगा, बल्कि आप में से कुछ लोगों ने इसे फेस भी किए होंगे। flipkart fraud, जैसे कि अपने फ्लिपकार्ट से कोई भी एक प्रोडक्ट ऑर्डर किया तो आपको एक wrong product recieve हो गया या फिर ब्रोकन या फिर डैमेज्ड प्रोडक्ट रिसीव हो गया। ऐसी बहुत सारे केसेस मार्केट में चलता रहता है। लेकिन दुख की बात यह है कि ऐसा मेरे साथ भी हो गया, क्योंकि मुझे एक wrong product recieve हो गया। तो मैंने सोचा कि इसके रिगार्डिंग मैं एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देता हूँ, जिससे कि आप लोग भी सावधान रहे और आपको ऐसा कभी भी फेस नहीं करना पड़े। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को सब कुछ डिटेल्स में समझाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि मैंने इसमें क्या गलती किया था जिससे आप लोग ऐसी गलती ना करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं फ्लिपकार्ट पे जाके आप लोगों को दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ स्क्रीन पे जो प्रोडक्ट आप देख रहे हैं, मैं इसी के बारे में बात कर रहा हूँ। यह जेब्रोनिक्स का एच सिक्सटी वन मदरबोर्ड है, जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था और ये जो है मुझे फिफ्टीन अप्रैल को रिसीव हो गया था, मतलब डिलीवर्ड हो गया था। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ आप इस ऑर्डर का डिटेल्स चेक कर सकते हैं। इसे मैंने फिफ्थ अप्रैल को ऑर्डर किया था और ये मुझे फिफ्टीन अप्रैल को रिसीव हो गया था, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग मैंने फ्लिपकार्ट पे एक कंप्लेन भी रजिस्टर्ड किया था, जिसके स्टेटस फिलहाल रिसोल्व दिखाई दे रहा है। और इसका प्राइस आप यहाँ देख पा रहे होंगे, two thousand five hundred twenty rupees है इसका प्राइस, जो मेरे पॉकेट से चला गया है। ये दोबारा लौट के नहीं आएगा <laughs> क्योंकि ये चला गया है। और क्यों ये जो पैसा है ये मुझे नहीं मिलेगा, मैं आप लोगों को बोल देता हूँ। ये जो प्रोडक्ट है ये फ्रेंड्स नॉन रिफंडेबल प्रोडक्ट है और आप लोगों को तो पता है नॉन रिफंडेबल प्रोडक्ट को आप रिटर्न नहीं कर सकते हैं, और रिटर्न नहीं करेंगे तो आपका जो पैसा है वो कैसे आपको रिफंड होगा। इसके बदले में मुझे क्या प्रोडक्ट रिसीव हुआ था वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में आगे दिखाऊंगा, आप इस वीडियो में बने रहिएगा। मैं आप लोगों को सब कुछ डिटेल्स में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक्चुअली फ्रेंड्स, ये जो प्रोडक्ट है ये मुझे फिफ्टीन अप्रैल को रिसीव हो गया था, लेकिन मैंने इस प्रोडक्ट को ओपन करके देखा ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को। यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। एक्चुअली फ्रेंड्स, मैं घर पे यूज़ करने के लिए एक बेसिक पीसी बिल्ड कर रहा था। इसके लिए कुछ प्रोडक्ट्स मैंने ऑफलाइन बाई कर लिया था और कुछ प्रोडक्ट्स मैंने ऑनलाइन बाई किया, जैसे कि मदरबोर्ड हो गया, प्रोसेसर हो गया और रैम हो गया। तो ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स मैं ऑनलाइन बाई किया। तो यहाँ पे प्रोसेसर जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को रिसीव हो गया और रैम जो है वो ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को रिसीव हो गया मुझे, और वो जो मदरबोर्ड था वो मुझे फिफ्टीन अप्रैल को रिसीव हो गया था। तो मदरबोर्ड रिसीव होने के बाद भी मैंने उसे ओपन नहीं किया क्योंकि मुझे प्रोसेसर और रैम की वेट करना था। तो मेरा ध्यान जो है उसमें उतना नहीं गया, इसलिए मैंने उसे ओपन नहीं किया था। तो ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को रैम रिसीव होने के बाद मेरे पास लगभग सभी पार्ट्स अवेलेबल हो गया पीसी बिल्ड करने के लिए। तो यहाँ मदरबोर्ड को ओपन करने के बाद जो चीज़ दिखाई दिया मुझे उससे मैं पूरा शॉक्ड रह गया, क्योंकि फ्रेंड्स मुझे एक रॉन्ग प्रोडक्ट रिसीव हो गया था, जो आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, मुझे जेब्रोनिक्स 861 मदरबोर्ड के जगह पर एक जेबियन का एक मदरबोर्ड दिया गया था और यहाँ कोई भी मॉडल नंबर लिखा नहीं है जिससे मुझे पता चले कि ये जेबियन का कौन सी मॉडल नंबर है। और मैंने जो प्रोसेसर यहाँ पे बाई किया था वो भी इस मदरबोर्ड पे सपोर्ट नहीं कर रहा था, मतलब एडजस्ट नहीं हो रहा था। इस मदरबोर्ड पे प्रोसेसर का जो थ्रेड है इस पे वो प्रोसेसर ठीक से एडजस्ट नहीं हो रहा है। तो ये जो मदरबोर्ड है ये मेरे लिए कोई भी काम की चीज़ नहीं है और मैं इसे रिटर्न भी नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि ये नॉन रिफंडेबल प्रोडक्ट था। और फ्रेंड्स यहाँ मैं मानता हूँ कि इसमें फ्लिपकार्ट की ज़्यादा गलती नहीं है, बल्कि फ्लिपकार्ट पे जो सेलर लोग रहते हैं उन्हीं की गलती है, वही लोग ऐसे रॉन्ग प्रोडक्ट को डिलीवर कर देते हैं। इसके लिए फ्लिपकार्ट को भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए। इस टाइप के जो सेलर रहते हैं इन लोगों को टोटली बैन कर देना चाहिए था फ्लिपकार्ट से, ताकि ऐसी गलती करने की साहस कोई और सेलर नहीं कर पाए। यहाँ फ्रेंड्स इसका जो पैकेजिंग था इस पर तो सब कुछ सही है। इसका जो बॉक्स है ये भी जेब्रोनिक्स 861 मदरबोर्ड का ही बॉक्स है, लेकिन इसके अंदर जो है वो रॉन्ग प्रोडक्ट है। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं आप लोगों को एक बार क्लियरली बोल देता हूँ, आप बेशक फ्लिपकार्ट से शॉपिंग कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको फ्लिपकार्ट से वही प्रोडक्ट बाई करना है जिस पे सेवन डेज या फिर टेन डेज का रिटर्न पॉलिसी हो। नॉन रिटर्न पॉलिसी आपको बिल्कुल भी बाई नहीं करना है, नहीं तो मेरी तरह आप भी भुगतोगे। लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो, जैसे मैंने लिया था। लेकिन मैं फ्यूचर में फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़न कोई भी वेबसाइट से नॉन रिफंडेबल प्रोडक्ट बाई नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे इसका रिजल्ट ऑलरेडी मिल गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ मुझे इस वीडियो को बनाने की मकसद यही था कि मैं आप लोगों को अवेयर कर पाऊँ, जिससे आप ऐसी गलती ना करें। तो फ्रेंड्स इतना ही था आज के इस वीडियो में। I hope हमारा ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी है। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और किसी नई टॉपिक के साथ फिर मिलूंगा। Thank you.